राजस्थान की जनता के लिए खुशखबरी है, अब वो पहले की तरह कभी भी पेट्रोल पंप पर जाकर पेट्रोल-डीजल भरवा सकेंगे। राजस्थान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन जयपुर के आह्वान पर सोमवार से होने वाली पंप संचालकों की अनिश्चितकालीन हड़ताल को टाल दिया गया है। एसोसिएशन के पदाधिकारी 3 अक्टूबर को बैठक दोबारा करके आगे की रणनीति के बारे में चर्चा करेंगे, जिसके बाद कोई निर्णय लिया जा सकता है। रविवार को पूरे राजस्थान में सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक सांकेतिक हड़ताल करते हुए पंप संचालकों ने पेट्रोल-डीजल की सप्लाई बंद कर दी थी। एसोसिएशन ने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर हमारी मांगे नहीं मानी गईं तो 2 अक्टूबर से राजस्थान के सभी पेट्रोल पंप संचालक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे और इस दौरान कोई भी पंप संचालक ना तो पेट्रोल-डीजल खरीदेगा और ना ही उसे आगे किसी को बेचेगा। हालांकि सांकेतिक हड़ताल का कुछ खास असर देखने को नहीं मिला था। कई जिलों से खबर आई थी कि वहां पेट्रोल-डीजल की सप्लाई नहीं रोकी गई है। ऐसे में रविवार देर रात अनिश्चितकालीन एसोसिएशन की तरफ से हड़ताल को स्थगित करने का फैसला किया गया। दो हफ्ते पहले भी शनिवार को राजस्थान के सभी पंप संचालकों ने ऐसी ही एक हड़ताल करते हुए आठ बजे यानी कि रात आठ बजे से दस बजे तक के लिए पेट्रोल और डीजल की सप्लाई बंद कर दी थी, जिस कारण आम जनता को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। हालांकि ऐसा पहली बार नहीं था। सितंबर महीने की शुरुआत में भी सभी पेट्रोल पंप संचालक अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए थे।
दोस्तों, Pratahkal Live में हम राजस्थान की हर छोटी बड़ी खबरें आपके सामने लाते हैं और अब आप भी हमारे इस मिशन में भागीदार बन सकते हैं। आप अपने इलाके की ज़रूरी खबरों को Pratahkal social media at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं और खबरें पसंद आने पर हम उन खबरों को आपके नाम के साथ पब्लिश करेंगे। और हाँ, एक ज़रूरी बात, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें।